2023 में उमेश पाल हत्याकांड मामला सबसे ज्यादा सुर्खियों में था। अतीक अहमद, उनके भाई, उनके बेटे, मतलब अतीक अहमद का पूरा परिवार इस हत्याकांड में शामिल था। लेकिन धीरे धीरे समय के साथ साथ ये हत्याकांड के आरोपियों का एनकाउंटर हुआ। अतीक अहमद की हत्या हो गई जब वो जेल में थे। अब धीरे धीरे ये हत्याकांड भी दबने लगा, शांत होने लगा। लेकिन आपको बता दें कि अभी भी इस केस से जुड़े कई ऐसे आरोपी हैं जो कि अभी भी फरार हैं। और अब इस केस से जुड़ा एक और नया एंगल निकलकर सामने आ रहा है। आपको बता दें कि उमेश पाल हत्याकांड मामले में एक और नए शख्स की एंट्री हो गई है। इस मामले में मॉरिशस अंकल की एंट्री हुई है। जी हाँ, कौन है ये मॉरिशस अंकल और इस हत्याकांड से वो कैसे जुड़े हुए हैं, आपको बताते हैं हमारी इस खबर में विस्तार से। यूपी विधानसभा में गरजते हुए योगी आदित्यनाथ का वो बयान, मिट्टी में मिला दूंगा, आपको याद होगा, काफी चर्चे में रहा था उस वक्त। ये बयान योगी आदित्यनाथ ने क्यों दिया था, अगर वो याद नहीं है तो हम आपको पहले याद दिला देते हैं। प्रयागराज के हाई प्रोफाइल उमेश पाल हत्याकांड के बाद जब यूपी पुलिस की भारी किरकिरी हुई तो योगी आदित्यनाथ ने ये बयान देकर अपने इरादे साफ कर दिए। इसी हाई प्रोफाइल हत्याकांड में अब मॉरिशस अंकल की एंट्री हो गई है। कैसे हुई एंट्री, कौन है मॉरिशस अंकल, चलिए बताते हैं। मॉरिशस अंकल के दो सरकारी गनर इस हत्याकांड में जुड़े हैं। आपको बता दें कि जांच में ये बात सामने आई है कि एनकाउंटर में मारे गए अतीक अहमद के बेटे असद के मोबाइल फोन में पुलिस को मॉरिशस में रहने वाले एक अंकल का मैसेज मिला। उमेश पाल हत्याकांड में फरार रहे असद ने उस वक्त मॉरिशस में बैठे अपने एक अंकल को एक मैसेज भेजा था। बताया जा रहा है कि ये अंकल पहले प्रयागराज में रहते थे, लेकिन हत्याकांड के दौरान अंकल मॉरिशस में थे। जांच में ये बात सामने आई है कि मदद मांगने के लिए असद ने मॉरिशस में बैठे अपने अंकल को मैसेज भेजा था और ये कहा था कि अंकल कुछ करो। वहां से यानी मॉरिशस से अंकल के तरफ से रिप्लाई आया कि मैं तो अभी मॉरिशस में हूं, जिसके बाद अब पुलिस जो है अंकल को खंगाल रही है, अंकल की भूमिका को खंगाल रही है। प्रयागराज के रहने वाले इस मॉरिशस वाले अंकल की भूमिका को पुलिस खंगाल रही है। सूत्रों का कहना है कि अंकल प्रयागराज से लेकर लखनऊ तक कई रसूखदारों का करीबी है। उमेश पाल हत्याकांड मामले में पुलिस ने अतीक और उसके गुर्गों को गिरफ्तार किया था। इसके बाद अतीक और उसके भाई अशरफ की हत्या हो गई थी। एनकाउंटर में अतीक के बेटे असद की भी मौत हो गई। अतीक के पांच लड़के हैं, उमर और अली जेल में हैं, बाकी दो बच्चे अभी नाबालिग हैं। अभी तक अतीक की पत्नी शाइस्ता परवीन और गुड्डू मुस्लिम फरार हैं। उमेश पाल और उसके दो गनर्स की हत्या हो गई थी। इसकी सीसीटीवी भी सामने आई थी। इसके बाद यूपी पुलिस ने एक के बाद एक कई आरोपियों को अरेस्ट किया, कुछ का एनकाउंटर भी हुआ, जिसके बाद से योगी आदित्यनाथ का ये बयान काफी ज्यादा ट्रेंड करने लगा और अभी भी वो बयान ट्रेंड करता है। जब जब यूपी के गैंगस्टर की मौत होती है तब तब योगी आदित्यनाथ का ये बयान जरूर ट्रेंड करता है। और अब Umesh Pal हत्याकांड मामले में जो ये मॉरिशस अंकल की एंट्री हुई है, अब देखना ये होगा कि आखिरकार ये मॉरिशस अंकल कौन है और क्या इसने असद की मदद की थी या नहीं।